आस्तीन की डिजाइन बनाने के लिए हमने आस्तीन की लंबाई साढ़े बारह इंच ली है। अब आस्तीन में डिजाइन बनाने के लिए फ्रेंड हमें चार इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेना है। कपड़े की चौड़ाई फ्रेंड चार इंच है और कपड़े की लंबाई फ्रेंड एक साइड से अठारह इंच है, तो हमें अठारह इंच का डबल लेना है क्योंकि ये हमारा फोल्ड किया हुआ कपड़ा है। ये देखिए, अब हम कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे और इसके किनारे की साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। तो ऐसे हमें इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। तो फ्रेंड हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और इसे सीधा करने के लिए फ्रेंड हम सेफ्टी पिन लेंगे। सेफ्टी पिन को फ्रेंड हमें यहाँ पे ऐसे लगाना है। सेफ्टी पिन को हम अंदर की तरफ ऐसे डालेंगे और एक सिरे से डालते हुए हम इसे दूसरे सिरे से बाहर की तरफ निकालेंगे। तो अब हम यहाँ से सेफ्टी पिन को निकाल लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, आप इस तरीके से इजली इसे सीधा कर सकते हैं। इसे सीधा करने के बाद फ्रेंड हमें इसे इस्त्री करना है। इस्त्री करते समय फ्रेंड जहाँ पे सिलाई हुआ है वो बीच में होना चाहिए और ऊपर के साइड में प्लेन होना चाहिए। अब हम आस्तीन के कपड़े को ओपन करेंगे और जो हमारा चौड़ा पट्टी वाला डिजाइन है फ्रेंड, इसे यहाँ पे ऐसे लगाएंगे और यहाँ पे ऐसे सिलाई चला के धागे को कट कर लेंगे। अब हमें डेढ़ इंच की चौड़ाई नापनी है, तो यहाँ से हम ऐसे डेढ़ इंच की चौड़ाई नापेंगे। डेढ़ इंच की चौड़ाई नापते हुए अब हम यहाँ पे इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो ऐसे हमें इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। अब हमें यहाँ से धागे को कट करना है। धागे को कट करने के बाद अब हम आस्तीन के कपड़े को ऐसे घुमा लेंगे। अब हमें कपड़े को यहाँ से ऐसे फोल्ड करना है। जितनी दूरी पे फ्रेंड हमने सिलाई चलाया है उतनी ही दूरी पे हम कपड़े को ऐसे फोल्ड करके नाप कर फिर इसके दूसरे साइड में सिलाई चला देंगे। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। अब हमें फ्रेंड यहाँ पे इसे ऐसे फोल्ड करना है। डिजाइन को हम दूसरे साइड में ऐसे फोल्ड करेंगे, फिर यहाँ पे सिलाई चला देंगे। डिजाइन के ऊपर सिलाई नहीं चलानी है, केवल इस तरीके से हम नाप ले रहे हैं इसका। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। फिर यहाँ से फ्रेंड हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है और यहाँ पे हम सिलाई चला लेंगे ऐसे। बिल्कुल इसी तरीके से फ्रेंड आपको इस लाइन को कंप्लीट कर लेना है। और फ्रेंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर ऑल का ऑप्शन ज़रूर सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी।
अब हम यहाँ पे ऐसे सिलाई चला लेंगे और यहाँ से हमें धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े की cutting कर लेना है। अब बीच बीच में फ्रेंड जो हमारा सिलाई का धागा है उसकी cutting कर लेंगे हम अच्छे से। अब फ्रेंड डिजाइन बनाने के लिए हमें इस डिजाइन को ऐसे चपटी करना है। यहाँ से हम ऐसे इसे चपटी कर लेंगे। सारे डिजाइन को इस तरीके की सहायता से चपटी कर लेना है फ्रेंड। तो ये देखिए हमने सारे डिजाइन को चपटी कर लिया है। अब एक बार इस साइड से फोल्ड करेंगे, फिर एक बार इस साइड से इसे फोल्ड करेंगे और सुई धागा के मदद से हम इसे लॉक कर देंगे ऐसे। अब दूसरे वाले डिजाइन को भी हम फ्रेंड इस साइड से फोल्ड करेंगे एक बार और एक बार दूसरे साइड से फोल्ड करेंगे और सुई धागा के मदद से हम इसे लॉक कर देंगे। सेम स्टेप को फॉलो करते हुए फ्रेंड हमें इस लाइन को कंप्लीट कर लेना है। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को इजी स्टेप में बना सकती हैं। तो फ्रेंड हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब हमें आस्तीन के नीचे की साइड में कपड़े को फोल्ड करना है। तो यहाँ से हम कपड़े को फोल्ड कर लेते हैं। आस्तीन के कपड़े को उल्टा करके ऐसे फोल्ड करें। अब हम इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेंगे। तो ऐसे हमें इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद फ्रेंड अब हमें डिजाइन में मोती लगा लेना है। तो हम ऐसे डिजाइन में मोती लगा लेंगे। तो फ्रेंड हमारा डिजाइन बन के कंप्लीट हो चला है। Thanks for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।